हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है kanchan life line चैनल पर। आज हम वीडियो पर plum green tea day light sunscreen gel के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिला दूँ, अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। साथ ही जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए हम plum green tea day light sunscreen के बारे में बात करते हैं। इसमें कैलेंडुला अर्क और हरी चाय के अर्क शामिल हैं। साथ ही इसका प्रमुख लाभ यह है कि यह यूवीए और यूवीबी दोनों किरणों से बचाने में मदद करता है और यह सनस्क्रीन जेल तैलीय और मुहासे वाली त्वचा के लिए जल्दी सोखने वाला जेल फार्मूला है। यह यूवीए और यूवीबी दोनों किरणों से सुरक्षा प्रदान करता है। इसमें ग्रीन टी होती है जो शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होती है और त्वचा पर मुहासे पैदा करने के रास्ते को रोकती है। यह एक अद्भुत उत्पाद है और तैलीय त्वचा के लिए बहुत अच्छा है। इसमें जेल आधारित स्थिरता है और तैलीय त्वचा वालों के लिए बहुत अच्छा है। यह सफ़ेद रंग नहीं छोड़ता है स्किन पर और आसानी से अवशोषित भी हो जाता है। इसका उपयोग करने के लिए सबसे पहले अपना चेहरा साफ कर लें, फेस वॉश कर लें, फिर जेल के साथ अपना चेहरा डॉट डॉट करें। अपने माथे के लिए और गाल, नाक और ठोड़ी दोनों पर लगाएं। अपनी त्वचा पर मालिश करने के लिए उंगलियों का प्रयोग करें। और बाहर सूरज की गर्मी में जाने से पहले 10 मिनट आप रुक सकते हैं। मतलब इस क्रीम को, इस जेल को लगाकर धूप में जाने से पहले 10 मिनट रुक कर ही जाएं ताकि यह सनस्क्रीन अच्छा प्रभाव दे सके। इसे महिलाएं और पुरुष दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही यह ऑयली और मुहासे त्वचा के प्रकार के लिए है। इसे सभी मौसम मौसम में उपयोग कर सकते हैं। और यह Plum S P F thirty five P A plus plus paraben से पूरी तरह से मुक्त है। तो फ्रेंड, इस तरह से यह plum day light sunscreen gel फ़ायदा पहुंचा सकती है अगर आप इसे धूप में निकलने से पहले कम से कम 10 मिनट का समय दें और इसे गर्दन और बाहों पर भी लगा सकते हैं। साथ ही इसे तीन से चार घंटे बाद फिर से लगा सकते हैं। यह सनस्क्रीन को व्यवस्थित करने और प्रभावी रहने की के लिए 10 मिनट का समय देना ज़रूरी है।
इसकी बनावट हल्की और क्रीम जेल जैसी है। यह त्वचा पर लगाने और मालिश करने में बहुत ही आसान है। इसे लगाने पर कोई चिपचिपाहट भी महसूस नहीं होती है। साथ ही इसमें मॉइस्चराइजिंग के भी गुण हैं और इसे लगाने के बाद मॉइस्चराइजिंग की अलग से ज़रूरत नहीं पड़ती। तो फ्रेंड, इस तरह से आप Plum S P F thirty five P A green tea day light sunscreen gel का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है।